एलो दोस्तों तो करिए आज हम जो डिस्कस करेंगे ठीक हैं वो सामान हिंदी का करेंगे सामान हिंदी का जो हम लोग प्राक्री सेट कर रहे हैं ठीक उसी में आगे हम लोग आज डिसकस करेंगे ठीक है आगे के 30 important questions ठीक है तो वीडियो को आप लोग को share कर दीजिए ठीक है share जरूर कर दीजिए ठीक और comment भी करिए आप लोगों को किस तरह से जो है वीडियो हमारे लग रहे हैं ये भी हमें बताईए ठीक है अब हम आगे आज बात करेंगे जिसमें हमारा सबसे पहला कोश्चन है पर है उत्पत्ती के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं उत्पत्ती के आधार पर अगर हम भेद देखें तो कितने होंगे तो वो चार भेद होते हैं उत्पत्ती के आधार पर ठीक है कौन-कौन से होते हैं वो हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं जिनमें की एक होता है रूड शब्द होता है ठीक दूसरा होता है योगिक शब्द होता है ठीक है ठीक दूसरा योगिक रूड होता है ठीक है योगिक रूड भी होता है ठीक है और एक होता है देश ये शब्द ठीक है तो ये होते हैं मारे उत्वपत्ति के आधार पर ठीक चलिए Next question देखेंगे где next question है संस्क्रिट के ऐसे सब्द जिसे हम जेयोंकातियों पर्योग में लाते हैं उन्हें क्या कहते हैं या वो क्या कहलाते हैं तो यह तत सम कहलाते हैं लेकिन अगर इनका रूप बदल जाए क्या हो जाए रूप बदल जाए ठीक बदल जाए तो इनको हम क्या क ठीक, तो हम इनको तदभव कहेंगे, ठीक है? चलिए, नेक्स्ट कोशन है हमारा, बकील किस भाषा का सब्द है, तो याद रखेंगे बकील जो है अरबी भाषा का सब्द है, next question है भासा के लिखित रूप में बात बताते हैं, भासा का जो लिखित रूप में हम लिख कर बतानी है, लिखित रूप में कैसे बात बता सकते हैं, भासा को ठीक है, तो लिख कर बता सकते हैं, ठीक है, ब्याकरण भासा का बताता है, ब्याकरण भासा का क्या बताता है, काम ब बताता है भाषा का नियम बताता है ब्याकरण ठीक है पुस्प कौन सा सब्द है बताओ भई पुस्प जो है ततसम सब्द है ठीक है पुस्प का तदभब क्या हो जाएगा फूल हो जाएगा ठीक है तदभब हो जाएगा फूल लेकिन ये है ततसम नेक्स पोशन है उ के उचा से हैं इनका उचारण स्थान है इसलिए ओष्ठ भी कहलाते हैं याद रखेंगे इनको ओष्ठ भी कहते हैं ठीक है इनको हम ओष्ठ भी कहते हैं नेक्स पॉच्टन है, ए, ए, ओ, ओ, कौन सा स्वर हैं, ये कौन से स्वर हैं, ये संयुक्त स्वर हैं, और संयुक्त स्वर हमारे होते हैं, चार, ए, ए, ओ, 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 ठीक है, इनको याद रखना है हमें, हमारे लिए ये important question है, और ये बढ़ माला से भी related है, ठीक है, ये practice set है, य यह हमारे जितने भी competition है सभी के लिए important है तो एक लाइक तो बनता है इन चीजों के लिए ठीक है चलिए next question है मात्राएं कितने प्रकारकी होती है तो मात्राएं तीन प्रकारकी होती है एक होती है एक मात्रिक ठीक एक मात्रिक ठीक एक होती है दुए मात्रिक ठीक है जिनको हम एक मात्रिक दुई मात्रिक ठीक है और एक त्रिक मात्रिक होती है दो से जाधा वाली होती है ठीक है चलिए नेक्स है हिंदी में ब्यंजन बर्णों की संख्या कितनी है मतलब ब्यंजनों की संख्या कितनी है तो हिंदी में ब्यंजनों की संख्या है 33 एक बार पहले भी हम डिस हैं और देखे हैं क्या होता है उसमें क्या होते हैं। कंट से आवाज्टथी है पा बर्ग का उच्छारण स्थान क्या है य fifल और से हम इसको बोलते हैं ठीक है next question देखेंगे सबर्ग का उचारण स्थान तठ डढड़ अना बोलिए तो मूर्धा मूर्धा के आयता जो तालू के उपर होता है उसको हम मूर्धा बोलते हैं ठीक तालू के ऊपर का भाग जो होता है उसको मूर्धा बोलते हैं बहां से इनको उच का उचारण स्थान क्या है ओठ है इसलिए इनको ओस्ठ कहते हैं अंतस्थ बेंजन कितने प्रकार के होते हैं अंतस्थ बेंजन भीया चार प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं या र ल वा यह होते हैं ठीक है चार अंतस्थ बेंजन इन में से कौन सा शब्द संग्या से बना हुआ है ठीक तो एक होता है कुल ठीक तो कुल का जो पिशेशन बनाएंगे तो वो कुलीन हो जाएगा ठीक है कुलीन और कुलीन है क्या ये बास्तविक्ता में ये बिशेशन है ठीक है ये बिशेशन है ठीक है नेक्स कोशन है इन में से कौन सा सब्द संग्या से बना हुआ है ठीक है इन में से कौन सा सब्द संग्या से बना हुआ है ये चीज हमें बतानी है ठीक तो देखो प्यास संग्या है पशु संग्या है संतोष ठीक ये भी संग्या है ठीक है ये संग्याएं है और ये इच्छु यह संग्या नहीं है ठीक है इच्छुक संग्या नहीं है ठीक तो यह संग्या से बना है ठीक है संतोज इच्चुक नएं इच्चुक तो कोई ब्यक्ती होगा या फिर कोई मतलब संग्या ही होगी यह संग्या है संतोज इसका अंसर सही हो जायेगा मतलब यहां पर अंसर हमारा होगा ओप्षन सी होगा नेक्स कोशन है इनमे से कौन सा सब्द सर्वनाम से बना हुआ है ठीक तो जिसे तुम तुम का सर्वनाम क्या हो जाएगा तेरा हो जाएगा ठीक तुम का सर्वनाम क्या हो जाएगा तेरा हो जाएगा ठीक नेक्स कोशन देखेंगे इनमे से कौन सा सब्द संग्या से बना बार्शिक पमान पमान जो है ठीक वो संग्या से बना हुआ है जैसे मान मान जो है वो एक संग्या है और उसमें अप जोड़ दिया तो अपमान हो गया ठीक है किरिया से बना हुआ है तो यहांपर करिया से बना गुआ किरिया नहीं है बट क्रिया से समझना तो क्रिया हो गई इस लिए यह नहीं बनेगा ठीक कमाना वेखी कमाना कहते हैं बहुत कमा रहे हो यार ठीक तो कमाना ये हो जाएगा क्रिया ठीक है ठीक ये क्या हो जाएगा क्रिया और इसी में लगा दिया जाए कमाओ तो क्या हो जाएगा ये क्रिया से बना हुआ एक संग्या है ठीक है नेक्से इन में से कौन सा सब्द क्रिया से बना हुआ विशेशन है ठीकㅇ hein क्या है है विशेशन है आज का शांथ ठीक भर यह आज का यह जो है यह अक्षण को अकवार किर्द्द्न aaren बता रहे है यह तों बता रहे है इसलिए है इन में से कौन्शा शाब्द पुलिंग से बना हुआ स्त्रीलिंग है, ठीक, तो ऐसा ये तो पुलिंग है, ऐसा पुलिंग है की नहीं है, ऐसा पुलिंग है, बड़ा ये भी पुलिंग है, काली, काली जो है वो स्त्रीलिंग है और काला से बना है, ठीक है, किससे काला से बना ह नेक्स कोश्चन है कौन सा संस्क्रत से तदभव बनाया गया इनमें कौन सा संस्क्रत से तदभव मतलब संस्क्रत से तदभव यह पूछ रहा है ठीक है तो बच्चा जो है वो तदभव है कैसा है तदभव है ठीक है तदभव शब्द है ठीक इनको याद रखें Next question है, कौन सा सब्द गुण बाचक विषेशन है ? गुण बाचक विषेशन है तेके 5 लड़के, ये तो संख्या वाचक 10 हाथी संख्या वाचक ठिक, लाल फूल फूल की बाचक का गुण क्या है ? ठिक, ये क्या बता रहा है ? गुण बता रहा है और गुण बताएगा तो वही गुण वाचक विशेशन हो जाएगा संख्या वाचक विशेशन कितने प्रकारके होते हैं तो संख्या वाचक विशेशन होते हैं तीन प्रकारके ठीक है नेक्स कोशन है कौन सा सब्द परिमान बोधक विशेशन है इन में से कौन सा सब्द परिमान बोधक विशेशन है तो सेर भर दूद ये परिमान है ये ठीक है ये परिमान का मतलब होता है मात्रा ठीक मात्रा परिमान का मतलब मात्रा से होता है ठीक है चलिए नेक्स कोशन देखेंगे प्रियोग की द्रश्टी से विशेशन कितने प्रका के होते हैं । नेक्स कोशण देखेंगे इनमें से कौन सा बिभः लिए बिशेशन है मतलब किसी के लिए बोला गया है मेरा लड़का आलसी है है तो बिधे कौन हो जाए लड़का ठीक और यहां बिशेशन कौन हो जाए Value आलसी ठीक मतलब लड़के की विशेस्ता बता रहा है और है किसका मेरा यहां से रिलेटेड है ठीक है तो इसलिए इसमें हो जाएगा हमारा विध्ये विशेशन इन में से कौन सा शव्द मूला वस्था में है मतलब अपने मूला वस्था का मतलब बताया था एक मतलब अथी दीक है एक कंपरिटिव दिगरी और एक सुपर लेटिव डिगरी तो इसमें यह पॉजिटिव डिग्री है ठीक है और उत्मावस्था होती सुपरलेटिव डिग्री ठीक है इसको उत्मावस्था बोलते हैं ठीक है उत्मावस्था बोलते हैं ठीक है तो इसमें पूछा मूलावस्था यह से सुंदर सुंदर होगा फिस सुंदर जादा सुंदर हो जाएगा थिक यदिक सुंदर हो जाएगा। और सबसे सुंदर सुंदर्तम तो यहां पर यह मूल आवस्था में है। छेकिन सकर्ण तो यह है उत्तमा आवस्था। प्रियत्र यह हो जाएगा। उत्रावस्था। यह रहे आज के हमारे 30 most important questions जो कि हिंदी से related थे ठीक है वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कर दें कि भी इससे हमें बहुत ज्यादा मोटिबेशन मिलता है और चैनल को अगर सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब वीडियो को भी अमारे चैनल को भी कर लें